और सीधे Delhi की खबर ले लेते हैं। Delhi में अपराधियों के हौसले बुलंद हैं। ताजा मामला दक्षिणी Delhi का है, जहां पुलिस ने एक stalker को गिरफ्तार किया है। आरोपी ने 16 साल की एक लड़की को स्कूल से लौटते वक्त गोली मार दी। पीड़िता के मुताबिक आरोपी से उसकी पहचान सोशल मीडिया के जरिए हुई थी। बातचीत बंद हो गई थी और बातचीत बंद करने के बावजूद आरोपी ने उसे 4 से 5 महीने तक खूब परेशान किया। पीड़ित लड़की के मुताबिक 25 अगस्त को बाइक सवार 3 लड़कों ने उसका पीछा किया। उनमें से एक लड़के ने पीड़िता को गोली मार दी। और हमारी सहयोगी इला इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ गई, इस पर और ज्यादा अपडेट देने के लिए। इला, राजधानी Delhi की यह खबर है, निश्चित तौर पर चिंता के साथ साथ आश्चर्य भी करती है कि राजधानी Delhi में ऐसे इलाके में इस तरीके की घटनाएं हो जा रही हैं और इन पर रोकथाम अभी तक नहीं लग पाई है। कानून व्यवस्था पर भी सवाल उठ खड़ा होता है। इला।
बिल्कुल श्वेता, अपराधियों के जो हौसले हैं वो बुलंद नजर आ रहे हैं। अगर राजधानी Delhi की बात की जाए तो दक्षिणी Delhi की 11वीं की छात्रा है जिस पर ये हमला किया गया। दरअसल काफी समय से ये जि-, जिसने हमला किया है, इस अपराधी ने काफी समय से ही उसको परेशान किया हुआ था और वो उसको लगातार फॉलो भी कर रहा था। कुछ महीने पहले इन लोगों की सोशल मीडिया जरिए बातचीत हुई, लेकिन उसके बाद ये लड़की इसने जो है बात करने से मना कर दिया, जिसके बाद इस आरोपी ने ये पूरा प्लान अपने दोस्तों के साथ मिलकर बनाया। और ये घटना है संगम विहार की ब्लॉक बी की, जहां पर ये घटना को अंजाम दिया। जब वो लड़की, जो नाबालिग लड़की है, अपने स्कूल से अपने घर की ओर जा रही थी, तब 25 अगस्त को उस पर गोली भी चली और जिससे वो घायल भी हुई। और उसके बाद 3 लोग बाइक पर सवार होकर के भाग गए। हालांकि इस नाबालिग लड़की ने, इस छात्रा ने पहचान कर ली एक की, जिसका नाम अमानत अली बताया जा रहा है, उसकी पहचान कर ली और ये बताया कि काफ़ी समय से वो उसे फॉलो कर रहा है, लगातार उसका पीछा कर रहा है और उसे संपर्क करने की कोशिश कर रहा है और उसे परेशान भी कर रहा है। पिछले कुछ महीने पहले उनकी बातचीत हुई थी एक सोशल मीडिया के जरिए, लेकिन उसके बाद भी इस लड़की ने ये ठान ली कि अब अगर लड़की बात नहीं कर रही है तो उसने कहीं ना कहीं अपने मन में ये प्लान बनाया कि उसकी हत्या करने की कोशिश की जाए। अपने दो साथियों को भी इसमें अपने साथ इन्वॉल्व कर लिया। फिलहाल पुलिस ने इस व्यक्ति को और इसके साथियों को हिरासत में ले लिया है और इनसे पूछताछ भी हो रही है और पुलिस इस पूरे मामले की जांच और पड़ताल भी कर रही है। लेकिन ये सवाल उठता है कि कानून व्यवस्था आखिर राजधानी Delhi में इतनी ठप कैसे है। अभी फिलहाल कल ही हमने ये भी रिपोर्ट किया था कि एनसीआरबी का जो नया डाटा आया है उसके तहत राजधानी Delhi सबसे ज़्यादा महिलाओं के लिए असुरक्षित शहरों में से एक है और यहाँ पर लगभग 2020 से 2021 के बीच में 40 प्रतिशत जो अपराध हैं वो महिलाओं के खिलाफ बढ़ गए हैं। ऐसे में ये काफ़ी चिंताजनक बात है, ऐसे में ये काफ़ी डरावनी बात भी है कि आखिर कानून व्यवस्था ठप क्यों पड़ी है और दिन दिहाड़े अपराधियों के हौसले इतने बुलंद क्यों हो चुके हैं। जी श्वेता।
जी इला, इला आपसे इसी खबर से जुड़ी एक और अपडेट मैं चाहूंगी कि जिसे गिरफ्तार किया है delhi police ने, क्या उसके खिलाफ और भी आपराधिक मामले दर्ज हैं? इस तरह की और भी घटनाएं क्या उसने पहले की हैं इला?
जी फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांच और पड़ताल कर रही है और उसकी हिस्ट्री भी ज़रूर खंगाली जाएगी और पुलिस इसका अपडेट भी देगी। और पुलिस की जो पूछताछ है उसमें इस व्यक्ति ने ये भी कबूल किया है कि पिछले कई दिनों से इस लड़की का पीछा कर रहा था और इस लड़की से बात करने की कोशिश कर रहा था। दोनों एक सोशल मीडिया के ज़रिए मिले और उसने कबूला कि अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ उसको, उस नाबालिग छात्रा को मारने का उन लोगों ने प्लान भी बनाया था।
जी।
हालांकि ये छात्रा घायल हो गई इस पूरे मामले में और बहुत, और एक अच्छी बात ये है कि उसको ज़्यादा कुछ नहीं हुआ, लेकिन ये काफ़ी डरावनी और चिंताजनक बात तो है कि आखिर कैसे दिन दिहाड़े एक स्कूल से आती।
जी। जी इला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए।